वेलकम टो इलाइश्टेडी प्लेट फॉर्म इस वीडियो में डिस्कुशन करेंगे हिमाचल परदेश राष्टेत अंतराष्टे घटनों का स्टिक सारांस हिमाचल परदेश के बहुत ही मतोपुन प्रसंद में आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जिसमें प्रसिद्ध ह टॉनी देवी माता का मंदीर जो की हमीरपुर जिला में स्तित है किस बंस के द्वारा इसका संबंद जोड़ा जाता है कितना ये पुराना मंदीर है इस तरह के हिस्टॉरिकल प्रसंद इस वीडियो में आपके साथ डिस्कुशन किये जाएंगे और आश्ट्र अंतराष्ट इस तरह के कुछ प्रसंद आप लोगों के समक्स है हाली में किस देश में प्रेटन को भढ़ाबा देने के लिए पहली बार टूरिस्ट विजा जारी करने का निर्नय लिया गया है इस बहुत ही महत्तुपन प्रसंद इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेंगे आई मंदीर की अगजेक्ट लोकेशन की बात करें तो यह हमीरपूर से करीब 14 किलोमेटर की दूरी पर स्तीत है और इस मंदीर का समंद जोड़ा जाता है चोहान बंस से और चोहान बंस माता टौनी देवी को कुल देवी के रूप में पूझते है तो स्टेंड से फ्याक्ट उपचनाब के लिए धर्मसाला तता पच्छाद से भाचपा के उमिदबार होंगे सबसे पहले स्टेंड साप प्याद रखें कि हमाचल परदेश में भी दो जगा पे उपचनाब हो रहे है पहला है कांगड़ा के धर्मसाला में दूसरा है सिर्मौर के पच्छाद में यहा उन्हों ने चुनाब जीत के लोकसबा में स्तस्यता गरंड कर ली है इस कारण से दोनों पद यहां पे इनके खाली है और अब यहां पे होने जा रहे है उपचनाब यानि बाई लेक्षन तो भाचपा की तरफ से दो चेरे हैं यहां पे बिसाल नहरिया जो की चुनाब लड पच्छाद से कांग्रेस के उमिदवार होंगे इसका सयूतर है धरमसाला से कांग्रेस के उमिदवार होंगे बिजय इंदर तथा पच्छाद से कांग्रेस के उमिदवार होंगे गंगुराम मुसाफिर के अंदर सरकार ने हिमाचल के किन दो नेशनल हाइवेस को डबल लेन बनाने की मंजूरी दे दी है तो स्टेंड्स ये दो हाइवे है पाउंटा गुंबा पीट्सपूल और दूसरा है हमेरपुर बंडी बाया सरकागाट सामिल है परदेश सरकार ने इन्हें ग्रीन हाइवे प्रोजेक्ट नाम दिया है ये दोनों प्रोजेक्ट बर्स 2010 से लटके हुए थे यानि स्टेंड्स ये दोनों जो डबल लेन भी बनने जा रहे हाइवेस्टिक है तो ये काफी प्रोजेक्ट था लेकिन किंदर सरकार के द्वारे सभी कृति दे दी गई है इनके नाम आपने याद रखने एक वरे सब रसन अलाइड या एंटी की सर्विसीज में पहले भी जा चुका है पॉंटा गुंबा पीट्स पूल दूसरा है हमीरपूर मंडी बाया सरका घाट ये एट परजेंट हाइबेस है किंदर सरकार ने सभी गृति दी है कि इने डबल लेन में बदला जाए सिमला के रिज मैदान पर आयोजित सेव उत्सम में सेव की एप्स किसम बिक्सित करने के लिए किसे समानित किया गया स्टेंस आपको ग्यात होगा मानिय मुख्यमंत्री जैराम ठाकर द्वारा सिमला में सेव उत्सम का इनेगूरेशन फर्स डे में उन्होंने बहाँ पे सिर इस वीडियो का सबसे मोस्ट इंपोर्णन को सिने स्ट्रेंट से ग्रेट हिमालेन राष्ट्रिया पार्क हिमाचले परदेश में किस जीला में स्तित है उसका सई उत्तर होगा कुलू ग्रेट हिमालेन राष्ट्रिया पार्क कहां पे है कुलू में है बस 1984 में इसे बनाया गया था 1170 बर किलोमेटर के एक सेतर में फैला हुआ है और सबसे मतोपुन चीज़ आपने आद रखनी है बर्स 1999 में इसे राष्ट्रिया पार्क का दरजा दिया गया था और बाद में 23 जून 2014 को यूनेसको द्वारा इसे बिश्सो बिरास तर्व का दरजा दिया गया था कलरक से लेकर हैस्स तक के प्रिक्सा में आपको बता है छोटी प्रिक्सा में पुछ ले जाता है ग्रेट हिमालियन राष्ट्य पार्क का है, आप सिधा उत्तर करेंगे कुल्लू में, इस पार्क की स्थाफना कब की गए थी, सिधा सा प्रसंद उत्तर होगा 1984 में, ठीक है, इसका चेतर फल कितना है, 1170 बर किलोमेटर से, एचेस में स्ट्वेंट से प्रसंद पूछा गया था कि माचल प्रदेश के किस पार्क का जो चेतर फल है, और 1170 बर किलोमेटर है, पिछले साल की बात कर रहे है, ठीक है, और उसके बाद एक स्ट्वेंट इसको कब राष्टे पार्क का दर्जा दिया गया था, तो उसका सही उत्तर है 1999, और यदि बात करें, युनेस्को के दोर है, हम आपको सुझेस्ट करते हैं, कि आप जनबरी 2019 से लेकर सेप्टेंबर 2019 तक के क्रंट फेर्स जरूर पढ़ें, और ऐसे क्रंट फेर्स आपको पढ़ने है, जो अनुभवी हद्यापकों दोरा बनाये गए हो, और आपको ये की PDF में या ये की किताब में आपको हिमाचल परदेश, राष्ट्रिया, तथा अन्तर राष्ट्रिया करंट फेर्स, कंसाइज नोर्स की फॉर्म में मिल जाए, तो मुझे लग रहा है, सोने पे सुहागा हो जाएगा, तो हमारी टीम के दोरा इसी सोच को ध्रातल पे उतारने के लिए, दो PDF त्यार की गई है, आप इमे परदेश के लिए आप जिरूर इसको ट्राई करें, इसको परचेस करने के लिए आपको जाना पड़ेगा, हमारी वेबसाइट ilasstudyco.in पर, आगे बात करेंगे, नेशनल क्रेंट अविर्स के बारे में, हाली में के अगला बायू से ना प्रमुक बनाने का फैसला लिया है, तो इनका नाम है राकेश कुमार सिंग बधोरिया, आपने याद रखना है, राकेश कुमार सिंग बधोरिया को के अंदर सरकार दोरा, हाली में अगला बायू से ना प्रमुक बनाने का फैसला लिया गया है, हाली में किस देश में प्रेटन को बढ़ाबा देने के लिए, प अमेरिका के पास भी पहले से है, चाइना के पास भी पहले से है, सौधी अर्ब यहां पे थोड़ा सा यूनिक सब्द भी लग रहा है, ठीक है, तो आपका सही उतर क्या होगा इसका, सौधी अर्ब, तो सौधी अर्ब के द्वारा हाली में एक निरन्या लिया गया है, कि प्रे operation बीजय, fourth is operation आजाध हिन, the right answer is operation जिवरालिटर, ठीक है स्टेंट्स बहुत मतोपन प्रसंद है, दुनिया का सबसे बड़ा कच्चा तेल निर्यातक देश है, you have four options, भारत, इराग, सौधी अर्व और इरान, तो इसका सही उत्तर होगा, सौधी अर्व दुनिया में सबसे ज़्यादा तेल का निर्यातक करता है, और इस सबसे ज़्यादा कच्चे तेल के बंधारन की बात करें, तो स्टेंट्स तुस देश का नाम है अमेरिका, और स्टेंट्स एक प्रसंद इसमें से आपको आपको ग्यात ओकर स्टेंट्स दो अक्तुबर 2019 को हम महात्मा गांदी की बर्थ अनिवर्सरी बनाएंगे जिसका नंबर है 150 यानि महात्मा गांदी जिया जिन्दा होते तो दो अक्तुबर 2019 को उनकी आयू 150 बर्स होती, पहले इस चीज़ को आप याद रखें भारत ही नहीं, पूरी दुनिया में 2 अक्तुबर को 208 दिवस के रूप में बनाया जाता है तो इस बर्स आप किसी प्रिक्सा में बैठेंगे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि महात्मा गांदी से समंदित आपको 2-4 प्रसंद देखने को जरूर मिलेंगे तो यहाँ पर देखिए आज कुछ ऐसा कोशिस करेंगे हम अगले एक दो दिनों तक कि आपको महात्मा गांदी के बारम जो जितने महत्तोपुन प्रसंद है उसका भी आपको एक सर विजन करवा दिया जाए आज का पहला प्रसंद है सियुक्त राष्टर द्वारा किस बरस भारत के राष्टर पिता महात्मा गांदी की जैनती को अंतराष्ट्रिया हैंसा दिवस गोसित किया तो इसका सही उत्तर है बरस 2007 महात्मा गांदी जी द्वारा किस बरस स्वराज पूस्तक लिखी गई थी यू है फोर आप्षंस 1909, 1930, 1940, 1920 तो इसका सही उत्तर है बरस 1919 पहले भी प्रसंद कई प्रिक्सवा में पूछा जा चुका है महात्मा गांदी द्वारा किस पूस्तक में स्वयच्छिक ग्रिबी पर चर्चा की गई है जातिबात अथा राजनिती, हिंद स्वराज, मेरा प्यारा देश, भारत विभाजन तो इसका सही उत्तर है हिंद स्वराज जो कि 1909 में महात्मा गांदी जी के द्वारा लिखी गई थी तो चैन्स आप याद रखें महात्मा गांदी जी द्वारा हिंद स्वराज पूस्तक में स्वयच्छिक ग्रिबी पर चर्चा की गई है ये प्रसन एंटी और अलाइट सर्विसीज के लिए प्रसन भी तक नहीं पूचा गया है गांदी जी से अफरीकी नेता नेलसल मंडेला पूर्व अमेर्की राष्टपती बराक वामा तथा मार्टिन किंग लुथर बड़े परसंसक थे इनके नाम भी आपने याद रखने है महतमा गांदी ने किस नदी के बारे में यह कहा था आपको मैं स्टेटमेंट पढ़के सुनाता हूँ आपने अबजर्व करने उस रिवर का नाम क्या है नदी की भब्या सांती मन्नोहर परतीत होती है बादलों में छुपा चंदर जल को प्रकासित कर रहा है लेकिन मेरा मन असांत है देखिए प्रक्ति के प्रेमी भी थे महतमा गांदी जी द्वारा तो ये जो उनके बाक्या सब्द थे ये कहा गये थे उनके द्वारा ब्रह्म पुत्तर नदी के लिए स्टेंड साब किसी प्रिक्सा की त्यारी कर रहे है तो हमारी वेबसाइट पे बहुत उत्कृष्ट देन समगरी उपलवद है आप इसका जुरूर लाब उठाएं थेंक्यू बेरी मस्ट कीप बॉच्चिंग इलेस्ट डिटूब चैनल